बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स ऑफ थ्री क्लास, अस्सलाम वालेकुम। बच्चों, आज की क्लास में हमने Unit 11 Healthy Habits की रीडिंग करनी है और इस लेसन की urdu translation करनी है। तो आइए अपना लेसन स्टार्ट करते हैं। Page number 113, getting started. What do the pictures have in common? इन तस्वीर में क्या एक जैसा हो रहा है? कॉमन का मतलब होता है एक जैसा। बच्चों तस्वीर को देखते हैं। सबसे पहली तस्वीर में बच्चा हैंड्स वॉश कर रहा है, दूसरी तस्वीर में नेल कट कर रहा है और तीसरी तस्वीर में अपने टीथ ब्रश कर रहा है, यानी कि दांतों को साफ कर रहा है। तीसरी तस्वीर में बच्ची अपने बालों को कंघी कर रही है। तो इन तमाम तस्वीर में बच्चों कॉमन क्या है, एक जैसा क्या है? पर्सनल क्लीनलीनेस, यानी कि अपनी ज़ाती सफाई इन तमाम तस्वीर में कॉमन है। इन तमाम तस्वीर में पर्सनल क्लीननेस दिखाई गई है। लेट्स टॉक, आइए कुछ बात करते हैं। Read and practice the given dialogue. दिए गए मुकालमा को पढ़ें और इसकी मश्क करें। तो यह मुकालमा है हमाद और फ़हद के दरमियान। Hamad, Fahad, why didn't you come to school yesterday? Hamad Fahad से पूछता है कि आप कल स्कूल क्यों नहीं आए थे? Fahad, I was not well, मैं ठीक नहीं था। हमाद, व्हाट हैपेंड, क्या हुआ था? Fahad, I had toothache, यानी कि मुझे मेरे दांत में दर्द था। फ़हद हमाद को बताता है कि उसके दांत में दर्द था, इस वजह से वो कल स्कूल नहीं आया था। Hamad, did you go to the dentist, क्या तुम दांतों के डॉक्टर के पास गए थे? फ़हद, यस, जी हाँ। I he gave me the medicine, उसने मुझे दवाई दी थी। I am feeling better now, अब मैं बेहतर महसूस कर रहा हूँ। Hamad, okay let's go to the classroom now, ठीक है आओ अब कमरा जमात में चलते हैं। नेक्स्ट है page 114, Toothy toad, बड़े दांतों वाला मेंढक। Pre reading, what do the above pictures have in common? ऊपर दी गई तस्वीर में क्या मुश्तरक है? ऊपर दी गई तस्वीर में क्या एक जैसा हो रहा है? तो बच्चों इसका आंसर हमने पहले ही पढ़ लिया है। इसका आंसर है पर्सनल क्लीनलीनेस, यानी कि ज़ाती सफाई। क्वेश्चन नंबर 2 है, why is it important to brush our teeth daily? अपने दांतों को हर रोज़ ब्रश करना क्यों ज़रूरी है? इसका आंसर बच्चों सुन लें। It is important to brush our teeth daily because it saves us from diseases, क्योंकि ये हमें बीमारियों से बचाती हैं। यानी कि अगर हम हर रोज़ अपने दांतों को ब्रश करेंगे तो हम पेट की बीमारियों से भी महफूज रहेंगे और दांतों की बीमारियों से भी महफूज रहेंगे। इसलिए आपने इसका आंसर इस तरह से लिखना है, it is important to brush our teeth daily because it saves us from diseases. आइए अब बच्चों इस लेसन की रीडिंग करते हैं और इसकी urdu translation करते हैं।
A long time ago, बहुत अरसा पहले, there was a wizard, एक जादूगर था, who made a new spell, जिसने एक नया जादू बनाया। A long time ago there was a wizard who made a new spell. बहुत अरसा पहले एक जादूगर था जिसने एक नया जादू बनाया। Whoever used the spell, जिस किसी ने भी इस जादू को इस्तेमाल किया, वुड गेट परफेक्ट टीथ, उसने मुकम्मल दांत पा लिए, यानी कि आला दांत हासिल कर लिए। यानी कि जो कोई जिस किसी ने भी इस जादू को इस्तेमाल किया उसके दांत बहुत ही आला और मुकम्मल हो गए। The wizard decided to use it on one of his toads. जादूगर ने फैसला किया, द विज़र्ड डिसाइडेड, जादूगर ने फैसला किया, टू यूज़ इट, इसे इस्तेमाल करने का, on one of his toads, अपने एक मेंढक पर। जादूगर ने अपने इस जादू को अपने एक, एक मेंढक पर इस्तेमाल करने का फैसला किया। After the spell was cast, जब जादू किया गया, the toad became a very smiley happy creature. तो मेंढक एक बहुत ही मुस्कुराती हुई खुशबाश मखलूक बन गया। जब मेंढक पर जादू किया गया तो बहुत ही अच्छी मुस्कुराने वाली और खुशबाश मखलूक बन गया। After the spell was cast, जब जादू किया गया, द टोड, मेंढक बिकेम बन गया, आ वेरी स्माइली, एक बहुत ही मुस्कुराने वाली, हैप्पी खुशबाश क्रिएचर मखलूक। Not only could he now eat all sorts of food, अब वो ना सिर्फ तमाम किस्म के खाने खा सकता था, but also he started speaking, बल्कि अब उसने बोलना भी शुरू कर दिया। यानी कि जब मेंढक पर जादू किया गया तो उसने बोलना भी शुरू कर दिया और हर किस्म का खाना खाना भी शुरू कर दिया। I am delighted with the change, मैं इस तब्दीली से बहुत खुश हूँ, रिपीटेड द टोड प्राउडली, मेंढक ने फ़ख्र से इस बात को दोहराया। रिपीटेड दोहराना, द टोड मेंढक ने, प्राउडली फ़ख्र से। I prefer eating candies to feeding on flies, मैं प्रेफर तरजीह देता हूँ ईटिंग कैंडीज़ टाफ़ियाँ खाने पर, टू फीडिंग टाफ़ियाँ खाने को, टू फीडिंग ऑन फ्लाइज मक्खियाँ खाने पर, यानी कि मैं मक्खियाँ खाने से ज़्यादा टाफ़ियाँ खाने को तरजीह देता हूँ। द विज़र्ड नोटिस्ड दैट, जादूगर ने गौर किया कि the toad was taking little care, मेंढक बहुत कम एहतियात कर रहा था, अबाउट चूजिंग इंतखाब करने में, व्हाट टू ईट कि वो क्या खाए। जादूगर ने गौर किया कि मेंढक खाने की चीज़ों का इंतखाब करने के बारे में बहुत कम एहतियात कर रहा था। And he kept on telling the toad, और उसने मेंढक को ये कहना शुरू किया, लुक आफ्टर योर टीथ, अपने दांतों का ख्याल रखो मिस्टर टॉड, मिस्टर टॉड।
ब्रश देम, उनका ब्रश करो, so you don't get a toothache, ताकि तुम्हें दांत का दर्द ना हो। अबव ऑल, इन सब से बढ़कर, don't eat so many sweets, बहुत ज़्यादा मीठी टॉफ़ियाँ ना खाओ। हाउएवर, ताहम, the toad didn't the toad didn't pay much attention, मेंढक ने ज़्यादा तवज्जो ना दी। ही थॉट, उसने सोचा या उसका ख्याल था, his teeth, उसके दांत, were too strong for him, उसके लिए बहुत ज़्यादा मजबूत हैं। He thought his teeth were too strong for him, उसका ख्याल था कि उसके दांत उसके लिए बहुत ज़्यादा मजबूत हैं। He liked and enjoyed sweets so much, वो टॉफ़ियों को बहुत ज़्यादा पसंद करता और उन्हें खाने से लुत्फ़ अंदोज़ होता। सो मच, बहुत ज़्यादा, दैट के he didn't he didn't even try to eat less, के उसने इनको कम खाने की कोशिश भी ना की। वो मीठी टॉफ़ियों को इतना ज़्यादा पसंद करता और इनको खाने में लुत्फ़ उठाता कि उसने इनको खाने में कम करने की कोशिश नहीं की। वन डे, एक दिन, आ टूथ स्टार्टेड डिकेइंग, एक उसके एक दांत को कीड़ा लगना शुरू हो गया। स्टार्टेड शुरू हो गया, डिकेइंग कीड़ा लगना या ख़राब होना। And slowly the decay spread throughout his mouth, और आस्ता आस्ता कीड़ा उसके पूरे मुंह में फैल गया। सून, जल्द ही, द टोड फेल्ट दैट, मेंढक ने यह महसूस किया कि there were holes in all his teeth, कि उसके तमाम दांतों में सुराख हो गए हैं। ही फेल्ट, उसने महसूस किया, there were holes in all his teeth, उसके तमाम दांतों में सुराख हो गए थे। एंड, और, they were starting to fall out, और वो गिरना शुरू हो गए थे। ही डिसाइडेड, उसने फैसला किया, टू स्टार्ट, शुरू करें, लुक लुकिंग आफ्टर देम, उनका ख्याल रखना। उसने फैल उसने फैसला किया कि अब उनका ख्याल रखना शुरू करेगा। बट, लेकिन, बाय then, उस वक़्त तक, इट वाज टू लेट, बहुत ज़्यादा देर हो चुकी थी। When his last tooth fell out, जब उसका आखिरी दांत गिरा, he lost the ability to talk and eat, तो उसने खाने और बात करने की, खाने और बोलने की सलाहियत भी खो दी। जब मेंढक का आखिरी दांत गिरा तो उसकी खाने और बात करने की सलाहियत भी ख़त्म हो गई। वाइल्ड रीडिंग में क्वेश्चन है बच्चों, how many sweets do you eat in a day? आप एक दिन में कितनी टॉफ़ियाँ खाते हो? तो बच्चों मीठी टॉफ़ियाँ ज़्यादा नहीं खानी चाहिए, इसके हम इससे हमारे दांत ख़राब हो सकते हैं, इसलिए आप इसका आंसर देंगे I eat one sweet in a day, मैं एक दिन में सिर्फ एक टॉफ़ी खाता हूँ।
पुअर मिस्टर टोड, बेचारा मेंढक, if he hadn't lost that last tooth, अगर वो अपना आखिरी दांत ना खो देता, he could have told the wizard, तो वो जादूगर से कह सकता, to give him new teeth, के वो उसे नए दांत दे, एंड वुड प्रॉमिस, और वो वादा करेगा, to take care of the new ones better, कि वो उन नए दांतों की पहले से बेहतर तरीके से हिफाजत करेगा। अगर मेंढक अपना आखिरी दांत ना खोता तो वो जादूगर से कहता कि उसे नए दांत दे और वो उससे वादा करेगा कि वो उनकी पहले से ज़्यादा हिफाजत करेगा। Nothing could be done now, अब कुछ नहीं हो सकता था। There's nothing more distasteful than eating bugs, अब बद ज़ायका कीड़े मकोड़ों को खाने के सिवा और कुछ नहीं था। post reading, post reading में बच्चों क्वेश्चन है, Why should we eat fewer candies, हमें कम टॉफ़ियाँ क्यों खानी चाहिए? तो इसका आंसर बच्चों सुन लें, we eat fewer candies because if we eat more candies, हमें कम टॉफ़ियाँ खानी चाहिए क्योंकि अगर हम ज़्यादा टॉफ़ियाँ खाएंगे it will damage our teeth, तो ये हमारे दांतों को नुकसान पहुंचाएंगे या ख़राब कर देंगे। लास्ट क्वेश्चन है, will we remain healthy by taking care of our teeth, हम अपने दांतों की हिफाजत करके सेहतमंद रह सकते हैं? इसका आंसर है बच्चों यस, जी हाँ, we, we remain healthy by taking care of our teeth, हम अपने दांतों का ख्याल रख के सेहतमंद रह सकते हैं। तो बच्चों इसके साथ ही हमारे आज, आज की क्लास ख़त्म होती है। अगर आपको ये video पसंद आए तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and अल्लाह हाफिज़।